पूरे देश में मनाने की तैयारी जारी है पर सवाल उसी जगह पर आकर रुकता है कि क्या भारत वाकई गनराज जैसे नसल कुशी की तरफ बढ़ रहा है या बढ़ चुका है और इसमें सबसे ज़्यादा फिक्र की बात ही है कि मुल्क के वजिर आजम जनाब मोदी ऐसे खामोश है जैसे इने कुछ पता ही नहीं बलकि कुछ लोगों इसे याने नसल कुशी या फिर मुसल्मानों के कतलाम की हिमायत कहिए क्योंकि मुल्क के सबसे उच्चे होदे पर बैठा शक्स अकलेतों के नसल कुशी पर खामोश बैठे क्यों किया जा रहे ह traditions व्जाजिया वाफरी मुल्क को ने ऑफिर मूदी के अबां उस्चे खामोश रही और बार-बार तश्कर्या और सवाल किये जा रहे है क्या कभी भी भारत में मुसल्मानों के साथ कुछ भी हो सकता है ऐसा लगता है कि कहीं विपक्स को या दिगर सियासी पार्टियों को हिंदु वोट बैंक किसकने का डर लगता है और शायद इसी डर की वज़े से खुल कर शिदत से मुसल्मानों के कतले आम पर कोई बोलना नहीं चाहता और यहीं इनके खामोशी दिल में शक्त पैदा करने के लिए काफी है अमरिका के जैनोसाइड वाच ऐसे एजन्सिय है जो दुनिया भर में धर्म जात पात रंग नसल को लेकर अपनी नजर बनाय रखती है और आने वाले तिनों में कहां कतले आम हो सकता है या नसल कुशी या फिर नरसहार कई है इस पर पेशिंगोई भी करती है जैनोसाइड वाच के बानी ग्रेगरी स्टेंटन ने भारत में मुसल्मानों के कतले आम का डर जाहिर किया एक लंबे अरसे से मुसल्मानों को लेकर मेडियास यासी पार्टियों ने धर्म को लेकर जो नफरत का जहर पैवस किया है जिसका डर महसूस किया जा रहा और बड़े फसाद के जरिये इन मंसुबों को अंजाम देने का शक भी जेनोसाइड वाच ने बताया मुलका सविदान आईने हिंद नाफीज होकर 72 साल हो चुके है भारत की शहरियों की और खास कर मुसल्मानों की बदनसीबी ही कह सकते है कि एक जश्न यों में जबूरिया के मौके पर जिस डर का तौपा दिया जा रहा है और इन बातों पर यह ने नसल कुशी पर तशकरे करने की नौबत आई है दिसंबर 2021 को हरिद्वार में धर्म संसत के नाम से मजभी जलाज हिंदू तवदियों की जानिव से किया गया कई दिन तक उन्हें खूला छोड़ दिया गया जिन लोगों ने मुसल्मानों के खराब जहरे अलपाज तमान केते उन्हें आजाज चोड़ दिया गया गिरफतारी करने तक कि इंतजामिया कितनी मजबूर है इसको भी महसूस किया गया लियाद है इसके बाद जितनी भी भाज़पा एक्तदार पजीर रियासते हैं मुसल्मानों को लेकर नफरतिवारदाते पेश आई वाकई ये सब सोचने पर मजबूर कर देते जिस आईने हिन इसने तमाम मजब के लोगों को मिल जूल कर रहने का पैगाम दिया था बाले इत्ता अच्छी मक्तलिफ है इबादतों के तरीक ऐलग है खाने पीने रहने जिन्दगी उगजारने का तरीका अलग होने के बावजूद भी समीदान ने सभी को मिल जूलकर रहने का बेहतरीन तरीका बताया और पूरी दुनिया में इसलिए तो भारत की तहजीब को सरा जाता है क्योंकि जितनी भाचाएं तहजीब भारत में पनप्त इसक्तादार तक का रास्ता तय करते वें नस्ल कुशी करास्ता भी एक्तियार किया जा सकता है यह डर कहीं हाकीकत की रहतों तो थे यह पूछी जाने लगे पर क्या इनके आवाजे क्या आवाम के जहनों को बदल सकती है यह उतना ही सच है मर्कज में करीब 8 सालों से गटर ह हिंदुतवादी नरेंदर मोदी वजिर आजम बने वे या हिंदुतवाद अपने भी तरफा सिवाद को समेटे विए और इसलाम मजहर वो मुसल्मान इसके असल निचाने पर हैं बजर्ग साफी करंथापर ने बात्चीत में नसुर दिन शाह ने इस बात पर गहरी मायूसी जटाई थी हरिद्वार ऐलान के मद्दे नजर वजिर आजम ने कोई कारवाई नी की और वो पूरी तरह इस मसले पर खामोश रहे नसुर दिन शाह ने कहा कि मुसल्मानों के गतल आम का ऐलान खुले आम करने के बावजूद वजिर आजम मोदी की चुपी से लगता है कि वो हम मुसल्मानों के गतल आम की हमायत कर रहे आगे नसुर दिल शाह ने कहा कि इस ऐलान के बाद मुसल्मानों में गेरा खौफ और अदम तहफूजात का एसास परिदा हो गया और इससे खाना जंग यानि ग्रयद जैसे हालाद बन सकते है 26 जनवरी सविदान मुलकाईन उन लोगों से ही खत्रे में है जो इस मुलकाईन ही बदलना चाहते और ये जंग सविदान खत्म करने वाले है और सविदान बचाने वालों के दर्म्यान है नसलकशी की बात करना इस मुलक के सविदान को ही खत्म करने के बराबर है लेहाजा सविदाम को खत्रा इनी हिंदुत्वादियों से है जो इस मल्क को हिंदुराष्ट के जरिए हिटलर शाई को नाफीस करना चाते और सिर्फ यह नहीं और भी दिगर मिसालों को पेश कर सकते हैं खासकर अमर जवान जोती जो 1972 से जल रही थी और अमर जवान जोती उन फाउजीयों के याद में जल रही थी जिन्होंने इंद्रा घांदी के दोरे हकूमत में जीत दर्ज की थी यानि पिछले 50 साल से ये जोती ये लव जल रही थी आकर इसे भी भाजपा की मोधी हकूमत ने पचास साल से जलती हुई जूती को बुजा कर वार मेमोरियल के नाम पर बदद दिया गया है मतलब भारत की वजिर आजम उन तमाम तारीकी पहचान को उनकी यादों को आइस्ता हिस्ता मिटानी की कोशिश कर रहे है ऐसा इंजाम भी लगा जा रहा है लहाजा आज गन तंतर दिवस्त याओं में जमुरियत मना जा रहा है लेकिन क्या याओं में जमुरियत नसल कुशी से जिंदा रहेगा और अजीब बात तो यह है कि मुलक के खातिर अपनी जानों के नजराने पेश करने वारे मुसल्मानों के साथ कैसा रवया इसक्तियार किया रहा है शाहिद आने वारी सुछे कितनी खतर ना को सकती है इसका अंदाजा जेनोसाइड वाच ने जाहिर किया है जरूत है भारत के तमाम शहरियों को साजिशों के जाल से बाहर निकल कर मुलका सविदान जो सभी को मिल जुल कर जीने का पैगाम दे रहा है इसे मजबुती से थामे रहे वरना यहों में जमूरियत महज रस्मी तोर पर मना कर कुछ हासिल नहीं हो सकता कोरूना के खबर अब उतनी ज्यादा दिल्चस्प नहीं रही पर सहत मोकमा की जानिब से बढ़ती मरीजों की तायदात का आकड़ा बढ़ने की बात कही जारी बेलगाम जिला में आज फिर इजावा होते वे एक हजार के करीब पहुंचते वे देखा जा रहे कुल आज बेलगाम जिला में सर्दिय और अक्रीवन घरों में बखार खांसी के मरीजों के मदे नज़र अंजुमन इसलाम बेलगाम की जानिब से मुफ्त मेडिकल कैम्प शुरू किया गया कुछ ना कुछ सियासी सरगर्मिया बेलगाम की सियासी गलियारों में देखने को मिलती है लिहाज असरी मामले में अपनी वजारत खोने के बाद रने जार्कियों ने फिर से वजारत हासिल करने के काफी कोशिश की लेकिन हाथ कुछ नहीं रहा आज एक बार फिर अपनी भाजपा से वफादारी का एलान करते हुए कॉंग्रेस के 16 एममेले अपने राप्ते में होने का बयान देकर नया शगुपा छोड़नी की कोशिश रमेज जार्कियों की है अब इसे सियासित पस्मंजर में अलग-अलग नजरियों से देखा जा रहा है सभी जानते हैं कि अमेल्सित चुनाव में भाजपा उमिद्वार मानतेश कवड़किमत की शिकस्त को रमेज जार्कियों जम्यदार होने की बात कही जाती है काफी हद तक भाजपा में रमेज जार्कियों की इमेज अब ठीक नहीं है लेकिन किसी तरह अपना बचाव करने की कोशिश और भाजपा उनों को खुश करने का ड्रामा करने का इज़्दाम भी रमेज जार्कियों पर लगाया जा रहा है इसलिए हाल ही में उमेज कत्ती के घर पर हुई मिटिंग के दवरान दोनों जार्कियों भाईयों को बुलाया नहीं गया ये भी कहा जारा है कि बाजपा के बड़े हमायती होने का दावा कर आकिर में कॉंग्रेस में वजारत के साथ छलांग लगाने की फिराख में तो रमेज जार्कियों नहीं है ऐसा भी सवाल किया जारा है खेर आज 16 अमेले कॉंग्रेस के रमेज जार क्यों कि राप्ते में होने की बात को कुछ लोग क्या 16 अमेले के साथ खुदी ही कॉंग्रेस में जाएंगे ऐसा अंदेशा भी सियासी गलियारों में जाहिर किया जा रहा है बेलगाम जब पुलिस इंतजामिया के दो पुलिस वालों को सद्रेहिंद आजाज से नवादा जा रहा है खड़े बजार पुलिस थाने के सियेचेट, शंकर रौशिंदे और डियार पुलिस के यसार यसी दस्तगीर मुहम्मद अनिव घोरी को 26 जनौरी के मौके पर एजाज से नवादा जा रहा है कुल रियास्त के 19 पुलिस वालों को इनके खित्मात के मद्दे नजर एजाजात से नवादा जा रहा है बेलगाम शेहर को स्मार्ट बनानी की बाते तो बारहा होती रहती है लेकिन स्मार्ट चहर में ऐसे कई बद्नुमादाग भी है जो अमूमन अपसरों के साथ आवाम को भी नजर नहीं आती और आवाम से आप इस टूटे हुए नोकिले नटबोल्ट सटक पर लगे हुए देख सकते हैं रात में कभी-कभी गाड़ियों के टायर को लगकर पंचर होने की वारदाते पेच आने के बाद कई जारी है आदालत, डी-सी दफ्तर और अज्जुमन स्कूल कॉलेज के बच्चे इनी रास्तों से गुजरते हैं यहादा बड़े हाथ से से पहले इसकी मरम्मत करने की मांग आवांकी जानब से की जारी है खबरों का सिल्सला यूही चलता रहागा देखते रहे त्याद नूज शुक्रिया दाखनेश